नरेंदर मोधी भाषण में क्या बोलते हैं? हमारे देश में, इतिहास में बहुत बड़ा साइंस था और वो साइंस प्लास्टिक सरजरी का भी था और उसका उधारन दिया गनेश कि कैसे हाथी का सिर काट करके बच्चे के उपर लगा दिया यह हमारे बड़े बड़े डॉक्टर लोगों ने करके दिखाया भारत का प्राइम मिनिस्टर बोल रहा है? वो ले कौरो सौव, वन हंड़ेट, कौरो पांड़ो कौरो लोग सौव, कैसे होगे सौव? वो ले स्टेम सेल रिसर्च था, स्टेम सेल रिसर्च इतना जूट, इतना पाखंड, अंदविश्वास भारत का प्रधान मंत्री उसका प्रचार कर रहा है इससे देश रसातल में जाएगा जब आप जाते हैं नेपाल, एस प्राइम मिनिस्टर आप दो घंटे तक मंदिर के अंदर पशुपतिनाथ मंदिर के अंदर घुस करके पूजा करते हैं, ऐसा सब डाल करके माला, फाला, क्रिपुंड तुमको पंडागिरी करना है तो जाओ वहाँ पंडागिरी करो प्राइम मिनिस्टर के कुर्शी पर बैठ करके भावना और स्पिरिट के खिलाफ है मैंने उसके खिलाफ स्टेट्मेंट दिया डेरादून में प्रेस कांफेंस करके मैंने कंडेम किया इसको मैंने कश्मीर में, शीनगर में खड़े हो करके कहा अमरनाथ, अमरनाथ, बहुत बड़ा तीर स्यातरा जाता है आपके इदर सबरी मला वाले जाते हैं सबरी मला, ऐयपपा, ऐयपपा यह भी अंदविश्वास है, सारा का सारा यह तिरुपती भी अंदविश्वास है और यह अमरनाथ भी अंदविश्वास है मैंने शीनगर में कहा मुझे टेलिविजन वालों ने पूछा कि स्वामी जी इस बार अमरनाथ की तीर थियात्रा को सरकार ने पंदरा दिन कम कर दिया तो आपको क्या रियेक्शन देना मैंने का पंदरा दिन क्यों कम किया इसको पूरा कम कर देना चाहिए खत्म कर देना चाहिए बोले क्यों वो तो बर्फानी बाबा है वो तो शिवलिंग है मैंने का वो कोई शिवलिंग वगएरा कोई परमात्मा कोई नहीं है वो तो साड़े तेरा जार फुट पर हिमालाय में पानी उपर से टपकता है तो नीचे से बरफ ऐसे बन जाता है हम तो भुगोल में पढ़ते थे स्टेलिक टाइट, स्टेलिक माइट बोलते हैं उसको नीचे से उपर जो बरफ जाता है और उपर से जो नीचे लटक जाता है ये तो एक नेचरल फेनोमेना मैंने का कोई इसकी इश्वर परमात्मा का उतना बड़ा उसको तुम बना रहे हो श्यूलिंग बरफानी बाबा उसके लिए सब साड़े तेरा जार फुट पे जाते गॉर्मेंट को इतना इंतिजाम करना पड़ता करोडो करोडो रुपया सेना लगानी पड़ती है सुरक्षा के लिए ये सब धोखा है पाखंड है मैंने ये कह दिया मैंने ये भी कहा कि एक बार यातरा शुरू होने से पहले वो सारा का सारा श्यूलिंग ग्लोबल वार्मिंग में पिगल गया वो गायब हो गया तो गवर्नर जनरल एस के सिन्हा गवर्नर थे वो हेलिकॉप्टर में आर्टिफीशल आइस ले करके गए और उसको बना करके ताकि भगत लोग आएंगे तो उनको सच्मूच का एक शिवजी मिलना चाहिए ये क्या है ये सरकार का काम है कुम्ब का मेला लगता है हरिद्वार में लगता है इलहाबाद में लगता है आपके पडोस नांदेड में लगता है अभी गुदावरी का भी क्या क्या मनाया लोग मर जाते हैं उसके अंदर भगदड मस्ती है मैं हर बार जाता हूँ कुम्ब के मेले में, पांच सो हजार लोगों को ले करके, मैं पूरे यात्रा निकालता हूं, नारे लगाता हूं, इस्थार बाएटा हूं, कोई गंगा में डुप की लगाने से पाप नहीं धुल सकता, और गंदे नदे में, नाले में, आप पानी में डुपकी लगाओगे तो बिमार हो जाओगे